pressure gauge में लिक्विड को क्यों फिल किया जाता है और इस लिक्विड का क्या नाम होता है। दोस्तों, काफी बार यह क्वेश्चन इंटरव्यू में भी पूछा गया है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि लिक्विड को pressure gauge में क्यों फिल किया जाता है। लिक्विड फिल pressure gauge में लिक्विड पॉइंटर को स्थिर रखने का काम करता है, यानी उसको वाइब्रेट नहीं होने देता, जो पॉइंटर प्रेशर को इंडिकेट करता है, वरना वाइब्रेशन होने से पॉइंटर हिलता रहता है, जिसके कारण एग्जैक्ट रीडिंग लेने में भी दिक्कत आती है और लिक्विड फिल होने से गेज की ओवरऑल लाइफ भी बढ़ती है। नंबर सेकंड, लिक्विड गेज में एक लुब्रिकेशन का काम करता है। गेज के अंदर जो गियर मैकेनिज्म होता है उसकी वियर एंड टीयर से उसको प्रोटेक्ट करता है और उसके रोटरी मोशन को भी स्टेबल बनाता है। नंबर तीन, जो pressure gauge हाई टेम्परेचर में लगी होती है, लिक्विड उन गेज को हाई टेम्परेचर के अप एंड डाउन से प्रोटेक्ट करने का काम करता है, यानी उनको हाई टेम्परेचर से प्रोटेक्ट करता है। नंबर चार, लिक्विड फिल गेज में कंडेंसेशन बिल्डअप नहीं होता। गेज का जो ग्लास होता है वो बिल्कुल विजिबल रहता है, यानी बिल्कुल क्लियर रहता है और लिक्विड गेज के पार्ट्स को कोरोजन से भी प्रोटेक्ट करता है। तो अभी हम देखेंगे pressure gauge में जो लिक्विड यूज किया जाता है उसका नाम क्या है। तो ये लिक्विड सबसे कॉमन है और सबसे ज्यादा pressure gauge में इसका यूज किया जाता है और इसका नाम है ग्लिसरीन। और इसकी जो टेम्परेचर रेंज है वो माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से सिक्सटी डिग्री सेल्सियस है। और अगर हमको गेज को किसी हाई टेम्परेचर में यूज करना है तो वहां पे हम सिलिकॉन लिक्विड का यूज करते हैं और इसकी जो टेम्परेचर रेंज है वो माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस से वन फोर्टी डिग्री सेल्सियस है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की video में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। तो video अगर आपको अच्छी लगी है तो video को लाइक जरूर कर दें।